भार नहीं मानूगा, रार नहीं ठानूगा, काल के कपाल पर लिखता, बिठाता हूँ, धीद नयादा, धीद नयादा जीवन में बड़ी सभाई अनेक संबोधित की है लेकिन आज जैसी यह सभाई मैं कभी संबोधित करूँगा, यह कभी कल्पना मेरे मन में नहीं थी मैं जब आज जैसी सभाई कह रहा हूँ, तो मुझे उसका पहला पहला लक्षण तो यहीं क्याल में आता है कि कोई ऐसी सभाई जिसमें अडल्जी उपस्थित ना हो मैंने नहीं सोचा कभी कि मुझे ऐसी सभाई संबोधित करनी पड़ेगी यद्यपी प्रकृती से जैसे अडल्जी रहे है वे कहते थे कभी कभी कि मैं कितने दिर लहूँगा इस प्रकार की बात जब कहते थे तो मन में तकलीफ होती थी मैंने जब पुस्थक लिखी थी अपने जीवन की आत्म कथा की उसमें अटल्जी का उलेक था और इसी लिए जब उस पुस्थक का विमोचन हुआ और उसमें अटल्जी नहीं आये तो मुझे बहुत कष्ट हुआ और मैं उसका उलेक सब जगे करता था कि मैंने पुस्थक का लिखी पुस्थक का प्रकाशन भी हुआ लेकिन पुस्थक का जब विमोचन हुआ तो अटल्जी उपस्थित नहीं थे मुझे मन में कष्ट हुआ था आज स्वेम उटल्जी उपस्थित नहीं है और ऐसी एक असाधारन सभा हो रही है जिसमें केवल मात्र अटल्जी को जानने वाले अटल्जी के साथ काम करने वाले ऐसे ही अनेक कारे करता नहीं है लेकिन जिविन पार्टियों के अलग-अलग नेता जिनका शायद जनसंग से संग से संबन नभी रहा हो ऐसे भी यहां उपस्तित हैं इसका मुझे बहुत खुश इसकी मुझे बहुत खुशी है बहुत आनन्द है लेकिन रानमंत्री जी अभे भी इस प्रकार से वरनन बता रख कर रहे थे और अटल जी के गुण हमारे सामने रख रहे थे ऐसी अनेक बातें और भी लोग कर सकते हैं लेकिन मैं तो अपने को सभागिशाली बानता हूँ कि मेरी मित्रता अटल जी से 65 साल से रही है 65 साल से मैंने उनको दिकट से देखा है और जैसे अभी अभी प्रधान मंत्री जी ने कहा था कि उनके साथ साथ मिल करके कई सारे अनुहों किये सिनेमा भी साथ साथ देखते थे पुस्त के साथ साथ पढ़ते थे इतना ही नहीं तो कोई अगर अटल जी के परिशे का कोई साथ साथ कार उनके जीवन परिशे से करेगा तो ये भी जानेगा कि अटल जी की विशेष्टाओं में एक विशेष्टा ये थी कि भोजन अच्छा पका सकते हैं बढ़िया भोजन बनाते हैं और उनके साथ साथ रहते हुए मुझे इसका बहुत अनुभो हुआ कि उनके कभी और कोई पकाने वाला नहीं और अटल जी ही भोजन पका करके खिलाते थे उचाए खिचड़ी सही मैं इस बात का उल्लेक इसलिए कर रहा हूँ कि अगर एक दिन मैंने अपनी पुस्तक लिख करके प्रकाशित की और सारवजनिक रूप से मैं उसको पितरिश करूँगा ये घोशित किया और अटल जी उस दिन नहीं आ सके तो मुझे कितना दुख हुआ कि अटल जी पेरी पुस्तक के विमोचन के दिन भी नहीं आये और आज इस सभा में मैं जब बोल रहा हूँ तो अटल जी की अनुपस्तिती में बोल रहा हूँ इसका दुख होता है किस्ट होता है मैं उनसे बहुत सीखा हूँ उनसे बहुत पाया है मैंने यो तो यह पार्टी ऐसी है जिस पार्टी में ऐसे ऐसे लोग मुझे सिखादे को आए और मेरे कारकमों में आए और उनमें अटल जी तो प्रमुख है लेकिन मैं कभी भूलने ही पाता हूँ कि कैसे महान लोग थे और भी आज भी यहाँ पर बेढ़े हुए बहुत सारे महान लोग है कि जिनका सहवास जिसनिस व्यक्ति को मिलता है वो बहुत कुछ सीख पाता है अभी जिप का हमने भाशर सुना संग के सरदमी तालक उनी से बहुत कुछ हमने सीखा और आज जब वो अटल जी के बारे में हमको बता रहे थे तो उनके एक एक शब्द को मैं ग्रहन करने की कोशिश करता था और सोचता था कि कितना अच्छा होता कि आज हम अटल जी के अनुपस्थिती में ये बाते न कहते लेकिन उनके सामने कहते तो कितना आनंद होता कितना उसके करण मन में संतोश होता और समाधान होता बहुत कुछ हमने सीखा अटल जी से बहुत कुछ पाया अटल जी से और इसी लिए दुख होता है कि वो हमको छोड़ करके और हमसे अलग हो गए नियम है लेकिन इतना ही कह सकता हूँ कि अटल जी ने जो कुछ हमको सिखाया जो कुछ हमको दिया उसको करके हम अपना जीवन बिताएं यतनी मात्रा में हम ये कर सकेगे उतला हम एक प्रकार से जो सौंसकार हमने राष्ट्रियस परिम से अक सौंग से आये है वो हमने उन सौंसकारों को हमने कार्यानुवित किया ये हमको मन में सम्तोष होगा यहीं कह करके मैं पिनम्र सद्धान जली अटल जहरी बाजपेजी को समर्पित करता हूँ और भगवार से प्रार्थना करता हूँ कि उनके बताए हुए मार्ग पर मैं स्वयम जीवन भर चलता हूँ और सब साथियों को वही सौंसकार देने के मैं समर्प हो सकूँ ये शक्ती भगवार मुझे देगा